Hello friends, welcome back to my YouTube channel Nisha tips and tricks में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ share karne wali हूँ soji ko store karne ka tareka। यहाँ पर देखिए मैंने सूजी को लिया हुआ है और यहाँ पर हम सूजी को बिना भुने स्टोर करने का तरीका आपके साथ share karne wali हूँ। देखिए friends, बहुत सारी चीज़ों में हमें बिना भुने जो है सूजी को यूज़ करना पड़ता है और इस जो है बरसात के मौसम में या ठंडे मौसम में जो है सूजी बहुत जल्दी उसमें कीड़े लग जाते हैं। तो इस चीज़ को स्टोर करने के लिए देखिए friends, यहाँ पर मैंने एक कांच का जार लिया है। आप कोई सा भी जार ले सकते हैं, एयर टाइट जार होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिएगा friends, मैं इसको सूजी को इसमें जो है डाल रही हूँ। friends, ये ध्यान रखिएगा कि सूजी को दो तीन घंटे की धूप ज़रूर लगाइएगा पहले, ताकि वो कुछ ड्राई हो जाए और हमारी सूजी ख़राब नहीं होगी ऐसे। और अगर आपके माइक्रोवेव है तो उसमें आपको जो है कुछ टाइम के लिए जो है सूजी को हल्का सा जो है ड्राई कर लेना है। और ये देखिएगा friends, यहाँ पर मैं यही बताने वाली हूँ कि पहले आप इस तरीके से सुखा करके स्टोर कर सकते हैं। सेकंड तरीका friends ये है कि यहाँ पर हमें एयर टाइट ही कंटेनर लेना है और जो हमारे गरम मसालों में ये देखिएगा, यहाँ पर हम काली मिर्च का यूज़ कर रहे हैं। तो ये देखिएगा friends, आप जो है काली मिर्च ले सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप थोड़ी ज़्यादा कर सकते हैं। और ये देखिएगा friends, इसके जो है जो स्मेल आती है उसकी वजह से जो है कोई भी कीड़ा नहीं लगता है, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब भी कुछ आपको बनाना हो तो इसको छान लीजिएगा और आप इजीली जो है बना सकते हैं। तो friends, ये भी हमारा तरीका बहुत ही इजी और सिंपल तरीका है, आप इसे भी फॉलो कर सकते हैं। और ये देखिएगा friends, यहाँ पर मैं आपको तीसरा तरीका बताने जा रही हूँ। यहाँ पर देखिए मैंने न्यूज़पेपर लिया हुआ है और यहाँ तीनों ही तरीकों में friends आप सूजी को जो है थोड़ा धूप में ज़रूर सुखा लीजिएगा, उससे जो है हमें बहुत लंबे समय तक सूजी को store करने में हमें हेल्प होती है। तो यहाँ देखिएगा friends, यहाँ पर मैं जो है स्पून की हेल्प से जो है जार में न्यूज़पेपर को जो है डाल रही हूँ और इसको मैं चारों ओर अच्छे से लगा लूँगी। ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल अच्छे से ही चिपकाना है या कुछ करना है, आपसे जैसा हो जाए वैसे ही ठीक है। सिर्फ यहाँ पर हमें न्यूज़पेपर जो है इसी तरीके से लगाना है ताकि ये नीचे इसकी तली में ज़रूर रहे। तो यहाँ देख सकते हैं friends, मैंने किस तरीके से इस न्यूज़पेपर को जो है लगाया है और स्पून की हेल्प से इसको चारों ओर से जो है सिक्योर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं जो है सूजी को ऐसे ही जो है इसमें डाल लूँगी।
ये नहीं है कि सूजी न्यूज़पेपर से जो है अलग नहीं जानी चाहिए, जहाँ भी जाए जाने दीजिएगा, लेकिन यह है कि न्यूज़पेपर को हमें इस तरीके से ही लगाना है। इससे जो है हमारी सूजी में जो है कभी भी कोई भी कीड़ा नहीं लगेगा। और इन तरीक़ों से फ्रेंड्स हम छः महीने तक सूजी को जो है बिना भुने स्टोर कर सकते हैं। बहुत बार ऐसा होता है फ्रेंड्स, हमें जो है टाइम नहीं हो पाता है और हम सूजी को भून नहीं पाते और जल्दी होती है। हम स्टोर जो है करने के लिए हमें ये जो है तरीका बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। फ्रेंड्स आप ज़रूर comment करके बताइएगा कि आपको कौन सा तरीका ज़्यादा अच्छा लगा है।